तो हेलो एंटो सब्सक्राइब आप सभी का स्वागत है एक और नए फीडियो में तो ये six man match एक बार फिर से लख चुका है ये डिसाइड करने के लिए कि कौन बनेगा number one contender देक्स्टर को फेस करने के लिए जो अफकॉर्स दो बार तो जीरी चुके हैं तो आओ जल्दी से ये six man match चालू करते हैं और देखते हैं कौन बनने वाला है number one contender लेट्स गो तो ये match इदर चालू होता हुआ और देखना ये है कि कौन बनेगा number one contender और टंसर ने आर्कियों मार दिया है फिलार के लिए बिटिश बुल्डॉक सर को भी मार दिया है Claymore मेरे खयाल से डू मेकेंटायर ने इदर मैंसूर मारते हुए फिलार के लिफ्ट करके मारा एक बर और बिटिश बुल्डॉक सर को मारा बिटिश बुल्डॉक आज इदर इसी लिए है क्योंकि कल बहुत अच्छा खेला था के टीम में लगे थे यूँ मागा की तो बहुत अच्छा खेला था इन्होंने फिलार के लेक ओके डू मैकेंटार मेंसूर को मारते हुए स्पाइन बस्टर और अभी फिन बेलॉर भी एदर फिन को मत भूल जाना इतने जादा भारी भरकम प्लेयर्स के बीच में क्योंकि वो छोटे से जो दिखाई नहीं दिये थे अभी तक लेकिन फिन भी है इस मैच म तो वो भी नमबर वन के टेंडर बन सकते हैं उदर ब्रिटेश बुल्डॉग को ओर्टन सर मारते हुए ओर्टन सर का मेरे खयाल से आज अगर जीत चाते हैं तो फिर मुझे टीम बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं है क्योंकि ओर्टन सर जब भी खेलते हैं अच्छा ही खेल खेल अभी के लिए एक बार ओके स्टील स्टेप से माज या ड्रू मेक इंटायर भी तो जीतना चाहते हैं इदर फिलार के लिए ब्रिटेश बुल्डॉग का पावर स्लैम आने वाला है और ब्रॉज श्टोमें से बहतर पावर स्लैम लगाते हैं ये फतर नाक फिलार के लि प्लेयर रिंग के अंदर आ गए हैं अब दो प्लेयर बाहार लड़ते हुए और मैंसूर भी उपर चले जाएं तो फिर क्या ही दिक्कत है लेकिन होटन सर उससे पहले नीचे आ गया फिलार के लिए फिन और डू लड़ते हुए अभी भी और और क्यों लग जाए तो अच् सब्सक्राइब करना लेकिन और यूंको जूना संदे मुफ्थिव का यूज करा है पंट किक पड़ेगी हमारे ओर टन सर को और टेंसर की हालत खराब उनही का मूब उनहीं पर लग जया है रेफरी जल्दी करना रेफरी इतनी भीमेदी में क्यों आया रेफरी ने का चलो प सब्सक्राइब करें लिए और अभी के लिए किसी ने भी आज अगर तोड़ देते हैं तो मज़ा आ जाएगा ठैर बेरिकेंट जल्दी तोड़ते नहीं लेकिन ये लोग फिलाक ले खोन निकल आया है और तंसर का और फिन बैल और अभी ड्रू मैकेंटाइर को मारते हुए उ रिंग में नहीं है रिंग में भी जाके लड़ लो क्या चला जाएगा फिलाक लेक शूप लेक शाता हुए फिन को और उधर ड्रू मैकेंटाइर मारते हुए मैंसूर को मैंसूर भी लेकिन ड्रू मैकेंटाइर को बराबरी से मारते जा रहे हैं कोई भी पार्चेल्टी नह पातने हैं क्या नहीं रिवर्सल , मेरे ख्याल से 19 2016 मानने जा रहे थे लेकिन रिवर्सल हो गया अब इतक कोई भी बाहर हुआ पहला प्लेयर कॉन एलिमे बाला मैंसूर गय है रिंग में मेंसूर गये हैं स्रूमि किछी आगे क्लेमोर नहीं क्लेमोर नहीं लगएगा फिलाल के लिए electric chair ज़रूर लगीगी मैंसूर मारते हैं क्योंकि मैंसूर electric chair लगाएंगी क्या Drew McIntyre का ठाटा होगा 1, 2, Drew McIntyre ने कर अब बिना resilience की kick-out resilience का use मुझे तो लगा था कर देंगे एक और अगर finisher connect होता है तो पक्का कर देंगे लेकिन क्या connect होगा बिल्कुल connect होगा मैंसूर का जबरदस्त कटर और अब तो resilience गया Drew McIntyre का फिलाल के लिए fin bell और और ओर टेंसर को अभी काम्याब नहीं होएं बाहर करने में resilience गया Drew McIntyre का claymore कब लगाएंगे Drew McIntyre मुझे यह देखना है फिलाल के लिए ओके यहाँ पे fin bell और अच्छे से मारते वे ओर टेंसर को उदर फजा के pinfall चले रहा है वान तू और केक आउट आता हुआ युको जूना सर की तरफ से भी और ओर टेंसर की तरफ से भी Drew McIntyre ने एक move reversal किया है मैंसूर का और लगता है क्लेमोर आएगा क्या क्लेमोर टाइम से पहले लगा पाएंगे नगर नहीं लगाया तो मैंसूर बाहर करेंगे Drew McIntyre को British Bulldog सर को एक और Venom की जो फुंकार दी वो आई ज़रूर लेकिन किसी के लगी ने तो होटन सर मैं काऊंगा कि थोड़ा और अगली पर ध्यान से माणना क्योंकि अभी तो लगी नहीं किसी को तो क्या फाइदा हो चीज का फिलाल क्ले को के एक योरो नागी इस पेनिंग योरो नागी Drew McIntyre की तरफ से Drew McIntyre क्या कर रहे है क्लेमोर नहीं माहीं जारीं से और एक आरक्यों आगे है British Bulldog का कहीं है Elimination ना हो जाए सबसे पहले लेकिन Resilience है क्या यूज करेंगे 1, 2, Resilience का यूज कर दिये हमारे British Bulldog ने आप कोई भी बाहर हो सकता है Drew McIntyre भी हो सकते है Orton भी हो सकते है और British Bulldog भी हो सकते है यूज की इनके पास Resilience बचा नहीं है और Drew McIntyre मेरे ख्याल से पीटे जा रहे Kendo Sticks एक और RKO ओके Orton के ध्यान नहीं अटाया जा सकता है Orton से ध्यान अटाया Yuko Zuna सर को RKO चड़ दिया फिलार के लिए RKO चड़ा सही लेकिन Yuko Zuna का Pinfall नहीं हो रहा है Pinfall करना सजूर ही है जबकि मैंने कहा Pinfall ही नहीं कर रहे ठैर कोई बात नहीं Orton से को दूर फेक दे मैंसूर ने कि Orton से को दूर फेक दो वर्णा किसी न किसी को RKO मार देंगे ठीक है अभी के लिए Claymore Finally आती भी British Bulldog को Pinfall कौन करेगा Pinfall हाँ रेफरी का है One, Two और यहां पे Three हो जाएगा British Bulldog हो गए बाहर जो पिछली बार अच्छा खेले थे लेकिन सबसे पहला Elimination इनका हो गया है कोई बात नहीं अभी के लिए मेरे ख्यासे Normal Move से बाहर करा जा सकता है क्या डूरू को नहीं Connect नहीं किया अभी तक युकोजूना ने युकोजूना फिनिशर नहीं Connect करोगे बाहर हो जाओगे ओके एक और स्पाइन बस्टर और इसके बाद किप इनफॉल होगा One One में ही मैंसूर का किकाउट और टनसर तगड़ा लड़ो नहीं लेकिन कब सा कैसी टिक पाएंगे पता ने अभी के लिए एक बार और पावर बॉम का यूज करा और यहां पे फिन बैलोर का 1916 पड़ चुका है और One Two और टनसर की काउट नहीं कर पाएंगे तो और टनसर का होगा अगला Elimination अब मैच में बचे हैं डू मैकिंटायर यू को जूना फिन बैलोर और मैंसूर इनी में से किसी की टीम बनानी है मुझे लेकिन किस की ये तो मैच के खतम होते होते ही पता चलेगा खेर अभी के लिए डू मैकिंटायर को कॉर्णर पे फेका जरूर है पसा की पिन फॉल यू को जूना का चल रहा है वन टू यू को जूना का किक आउट आता हुआ और फिलाल के लिए ओ हो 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 ये होकी स्टिक से मारने का क्या ये लोग निर्ने कर लेते हैं जब तक तूट नहीं जाती है तब तक मारती ही रहते हैं होकी स्टिक से वैसे तो उदर स्टॉम्प का साइन स्टॉम्प का साइन पढ़ा है लेकिन वो कोई देख नहीं रहा है क्या स्टॉम्प का साइन उठा की भी मारो टैप कर सकते हैं डू मेंटायर बिल्कुल लेकिन क्या करेंगे अभी तो दिखने रहा दूर दूर तक की करेंगे रिवर्सल कर दिया है ठीक है बज गए डू मेंटायर क्ले मोर लगाना चाहिए ओ हो हो केंडो स्टेक को भी ले आया है यू को जूना पर मारते हुए और मेरे धिल्षाल से ब्डू मेंटायर जाएंगे रिंग में और क्ले मोर मारेंगे क्या मारेंगे खीला नहीं मारा आप करेसिलेंस चला गया अभी के लिए डू मेकिनटायर क्लेम और करेंगे तो मेरे कहाल से बाहर होने वाले क्लेमोर अभी पिनी फ्यूचर शौक डिडिटी लगा दे मेरे भाई मुझे नहीं पता डू मेकिनटायर कुछ क्यों नहीं लगा रहे हैं बाहर बाहर फेक दिया मैंसूर को अभी के लिए रिंग में अकेले बचे हैं डू मेकिन्टायर और वापस आजो रिंग में आजो मैं तो कह रहा हूं उधर यूको जुना ने अपना दबदबा बना लिया है फिन बैलॉर के सामने वापस चाह गए डू मेकिन्टायर रिंग में क्या क्ले मोर आएगी समय से पहले लेकिन अगर नहीं आई तो मेरे ख्यास से अगले ऐलिमिनेशन डू मेकिन्टायर का ही होगा और रिवर्सल कर दिया है मैंसूर ने यूखो जुना बार बार उपर नीचे क्यों जा रहे हो मैं तो कह रहा हूं नीचे ही मारो फिन बैल और को क्य जा रहा है अभी के लिए क्या करने जा रहे मैंसूर रोप का इस्तमाल करके छोटा सा स्टॉंप दिया है लेकिन इसका कोई फाइदा है नहीं और एक बार और हैट डेमिज करते हुए हैट डेमिज करी दिया है तो मैंसूर अपना फिनिशल लगाएंगी मुझे लग रहा है बिलकुल लगाएंगे लेकिन रिवर्ट सार क्ले मोर क्ले मोर कनेक्ट और ये जो बुलिट से भी सेज क्ले मोर आईगे इसके बार मैंसूर टेक पाएंगे क्या मुझे नहीं लगता उद्हर ओके योकोजूना का पिंफॉल पे ध्यानी ने रेफरी ने फिन बैल और परिशान किया रहे मेरा भी पिंफॉल कर लेतें फिलाल के ये इक और क्ले मोर आएगी और मैंसूर हो जाएंगे बाहा लेकिन क्या आएगी फिलाल के ले कौरणर पे ये पह्छिस जो पाएंगे मैंसूर फिलार के लिए dancing किया है रिवरसल के बाद change army नहीं नौर्मल전 recruit मैंसूर एक और यह परनेयश đपर और यह लगता है डू मैकिन टायर अपने आपको बचा नहीं पाएंगे और मैकिन्टाइर का one his उससे पहले फिन पहलोवर का एलिमिनेशन हो चुका यूकोजूना सर की ताकत फिलार के रेफरी जल्दी करना हा वन टू और डू मेकेंटायर का बीट आठा तो अन्थ में बचे मैंसूर और ओके लोबलो कनेक्ट लोबलो एंड मुझमेंट के लिए बचा के रखी थी मैंसू और मुझे लगता है यूकोजूना भी बाहर होने वाले वन टू यूकोजूना भी बाहर होंगे अन्थ में जो कांड किया मैंसूर ने आखरी में लोबलो लगा के अगर ये ना करते तो शायर यूकोजूना सर जीत जाते लेकिन अन्थ तक लोबलो बचाने का रीजन यही आए था कि अंथ में मारेंगे जो भी बचश जाएगा मैंसूर की स्टैटिगी काम आईके फैर मैंसूर जीत चुके हैं अब टेक्स टर को फएस करेंगे तो आओ मैंसूर की टीम बना ले तो सफप टाक से टीम बनाएमगे और देखते हैं कि मैंसूर की टीम में कैसे सदर दीख रहर है कि इसी टीब है जो डेक्टर के बाद होने के बाद मेरे ख्यालक शादा अच्छा लड़ती है क्योंकि दोबार और तर और पतर नहीं क्यों सब्सक्राय जिताए पतनी मेंसूर की टीम कैसे बनने वाली है क्योंकि वही तो टक़ देगी एक्सटर की टीम को आओ पहला रैंडब प्रेयर सेलेक्ट करते हैं पहला रैंडब प्लेयर लगेंगे ओमस ओके ओमस आँ चुके और ओमस के बाद देखते कौन लगेगा दूसरा और ओमोस के बाद आ गए हमारे ओके हैं वर्टो ठीक है हैं वर्टो का पहली बार है लेकिन टीम बन चुकी है और देखना यह है कि यह टीम कैसा टक्कर देगी डेक्स्टर की टीम को तो चालू करते हैं मैंसूर वोसिज डेक्स्टर लेक्स गो तो यह मैच इधर चालू होता हुआ मैंसूर और डेक्स्टर चालू करेंगे और मैंसूर ने अपनी एलेक्ट्रिक चेयर पहले लगा दिये मैं बता दू कि एक एक पिरिशर सभी के पास है और मैं यह भी बता दू कि नॉर्मल मैसे तो कोई भी हतियार का यूज नहीं कर सकते ह हैं लोग मैं बता दू यह एक और चीज की हैं बर्टो पहले तो अपनी जग्शले जाओ बार-बार ऐसे लड़ना ज़रूरी नहीं है फिलार के लिए मेंसूर ने कहा कि चलो मैं बादेता हूँ फिर अगर हैंबर्टो नहीं वार सकता है तो ठीक है फिलाल के लिए रिवर् और ये वही चॉक स्लेम लगाते हैं जो बहुत ज़ादा रिवर्सल होता है तो ओमॉस कहीं सबसे पहले बाहर ना हो जाए मैंसूर की टीम में से फिलाल के लिए फिन फॉल कर रहे हैं डेक्ष्टर की वही पुरानी कहानी की टैग नहीं दे रहे हैं डेक्ष्टर पता नहीं क्यों समझ रहे हैं कि ये टैग्टीम मैच नहीं है टैग्टीम मैच है मेरे भाई टैग्ट नहीं दोगे तो ऐसी बाहर हो जाओगे फिलाल के लिए किक आउट आया ओमोस की तरफ से और अभी के लिए ओमोस ने किक आउट तो कर दिया लेकिन ऐसी पिटते रहे तो सबसे पहला एलिमिनेशन ओमोस को हो जाएगा मारो जितना हो सके मारो मैं जानता हूँ ओवराल कम है लेकिन अगर मैंसूर की टीम जीतती है तो मैं तुमारा ओवराल बढ़ा दूँगा और हैंबर्टो का भी बढ़ा दूँगा मैंसूर अंदर आ गए हैं तो लेट सी कि क्या कुछ कर पाएंगे क्योंकि फिनिशर जो दिय था उसका था वह यूज कर चुके अभी के लिए संब्विशन लगाते हैं ऑ्रटन सर बचाने के लिए डिया है ठीक है और न बचाया मैंसूर को उपनने संब्विशन कर दिया ते क्योंकि टैग नहीं दिया था टैग स्टेम मैश में अधिनिशर नहीं होते цент देंश,- के लिए बूम एक बर और पंच इस पड़े ठीक है डेक्टर को मार पड़ गई टैग हाँ अरे मैंसूर ने टैग नहीं दिने दिया डेक्टर ने मन बना ही लिया था टैग देने का तो देना देना चाहिए था अब टैग टीम मूव मैंसूर की टीम से देखने को मिलेगा नही ओमउस का डि capture अचुका है क्या मैंसूर अपना एक और फिनिचर लगाएंगे और डेक्टर को बाहर कर देंगे, मुझे नहीं पता, खेर एक पंच लगने वाला है, पंच लग चुका है, पंच के बाद मुझे लगता है कि मैंसूर को एक हा मैं सम्मिशन देगा दो, लेकिन सम्मिशन रिवर्ट कर दिया डेक्स्टर का स्विंगिंग नेट ब्रेकर में खतरनाक आज लग रहा है मैंसूर की टीम जीतेगी ठीक है मैंसूर लेकिन अभी के लिए इक पिन फॉल करने में कायम नहीं हो पाए टैग मांग रहें टैग नहीं देने देंगे डेक्स्टर को मैंसूर और आज डेक्स्टर ने टैग देने की कोशिश करी लेकिन टैग मिल देने नहीं दे रहा है कोई उन्हें अभी के लिए फिलाल के लिए समिशन लग चुका है मैंसूर बाहर होंगे क्या नहीं मैंसूर बाह ने दिया, ओ मौस वरना आ जाते हैं अभी, केक आउट करते हैं मैंसूर, मैंसूर का केक आउट आ गया है, और अभी कले मैंसूर रोप्स के नीचे जाते हैं, और डेक्स्टर फाइनली, फाइनली टैग देंगे, अरे, ठीक है, आज तो मतलब कमाली हो गया, फिलाल डेक्स्ट एलबो पड़ गया है, तो इसके बाद मैंसूर को एक स्टॉंप माणनी चाहिए, मैंसूर बाहर हो जाएंगे, लेकिन अभी के लिए सेट रोलन से स्टाइल मार रहे हैं, ठीक है, सेट स्टाइल माल लो माल लेकिन स्टाइल मारने से पहले हम मैं कहूँगा कि अचा नहीं है क्या, खैर अभी के लिए टैग आता हुआ, और टेंसर को, और टेंसर क्लूज लेल लगाने की नकाम कोशिश कर चुगे हैं, और एक डिस्ट्रेक्शन भी आ गया, खैर, ओमोस पे कोई बास नहीं, और टेंसर अभी आर क्यों रिवर्स नहीं हुआ है, तो मैं सिगनेचर आ चुका है, ओमोस के पास, नहीं, फसा के पिनफॉल, फिनफॉल हो सकता है, वन में ही किक आउट हो गया फिलार के लिए, किक आउट के बाद ओमोस सिगनेचर लगा दे, सिगनेचर में चॉक स्लैम है, मता नहीं लगा पाएंगे, यार क्यों देने जारे थे, तो फिलार के लिए उठा के इप स्पाइन बस्टर हेंबटो को टैग को टैग है और हेंबटो का यह मूव रिवर्टो कैसा खेलते हैं आज देखने को मिल जाएगा खैर एक और मूव प्रिवर्सल हैंबर्टो मेरे गया से हाइफ लाइर है गॉस्टप का यह मूव लगाते हुए और इस मूव को लगाने के बाद डेक्स्टर ने थोड़ा सा डिस्ट्रैक्शन दिया एक सूपलेक्स आया सूपलेक्स के बाद हैंबर्टो का थोड़ा सा शरीच ज्यादा मज रहा हुँ लेकिन अवड आल तो तभी बढ़ेगा ना जब मेंसूर की टीम जीतेगी तो मैं कहूंगा स्टॉम्प मत खा लेना स्टॉम्प खा लिया जो मैं मना की स्टॉम्प पेडिगरी मार रहे है पेडिगरी खा लिया हैंबर्टो बहार नहीं है किसमत अच्छी है ठीक है पेडिगरी खाही लिया है तो मैं कहूंगा कि अब दूसरी पेडिगरी मत खाना रेफरी पिट गया है रेफरी को पता नहीं क्यों पीट देते हैं ये लोग हर मैच में अब इक लिए टैग हैं बर्टो ने दे लिया मैंसूर टीम के लीडर आ गए मैंसूर सिगनेचर सिगनेचर नहीं लगा रहे मैंसूर खैर रिवर्सल रिवर्सल कर दिया है सेट ने सेट ऐसी रिवर्सल करते रहेंगे तो इनका सिगनेचर तो आई चुका है और अगर फिनिशर आ गया तो मैंसूर का इलिमिनेशन हो जाएगा एक डीडीडी मैंसूर की दरफ से मैंसूर न लगी नहीं रहें ओके फाइनली लगा ओ मॉस खता नाकप चाती पेर रखके कहेंगे जै माहिश मते ओ सॉरी यह नहीं बोलेंगे चैर जोग सपाट ओके अभी के लिए तो वह सेत रॉले यो भाई चड़ गए चड़ गए चड़ गए यार बिल्कुल ऐसे चड़ गए जैसे पटरी है वो और वो पटरी समझ के चड़ गए उनसे कोई बात नहीं अभी के लिए एक डिडिटी नहीं ओमॉस का आया रिवर्सल रिवर्सल के बाद अब मैंसूर को वापस टैग तो मैंसूर और ओमॉस ज्यादा अच्छा टैग मुझे देटे वे दिख रहे हैं अभी के लिए हमबर्टो तो बचाने की आ रहे है से स्टॉम पड़ेगा मैंसूर बाहर मैंसूर रिवर्सल रिवर्सल नहीं क्या मैंसूर का टाटा हो जाएगा इतने जादा फिनिशर कोई सर्वाइब नहीं कर पाता है चॉक स्लैम नहीं पढ़ा और कैसी नहीं अच्छा बीच मेंसूर ते शायद इस भी है फिलाल के लिए होके ओमास ठीक है एक छोटा सा मूब करते वे टेक डाउन देते वे सेट रॉलिंज को एक बार फिर से सेट सेट और होटन सब जब तक बाहर नहीं करोगे ना डेक्स्टर की टीम को कोई नहीं कर दोगे कोई नहीं कर हमास की काउचD अभी के लिए पंचे राहें ही और दीकने के लगा है रिवर्समतर कर पाएंगे उमस नहीं अब मुझे पड़ने मौखा मिलेगाант विंटिच बीदी से.. फिलाल के लिए पॉटन सिसस्साल मार दिया है तो क्यों हुरोने के बादा। वह मुझे लगा कोई बात नहीं खैन अभी के लिए देखना ये है कि क्या अब ओमास कुछ कर पाएंगे ओमास का कमबैक आएगा क्योंकि अगर एक और आर्क लगा ओमास बाहर हो जाएंगे चॉक्स लैम दे पाएं नहीं रिवर्सल ये मुव भी रिवर्सल हो गया ओमास कु लेकिन इसके बाद भी जाद कुछ होने वाला है नहीं और टैमिज नहीं वह तो मेरे खियाल से उनको कुछ होगा भी नहीं अभी सिर्फ बॉडी और टैंसर की येलो ओई है और येलो बॉडी के साथ तो बाहर नहीं कर सकते हैं फिराज के लिए ओरेंज भी हो चुकिए अगर हैंबर्टो को बाहर करना है तो सिगनेचर लगा दो फिर अपना सिगनेचर लगा दिया है मेरे खियालों के समिशन लगा दिया हैंबर्टो बाहर जैसा कि मैं बोली रहा था और हैंबर्टो बाहर हो गएंसे वो मॉस बचे हैं और ओमॉस का मूव उनी को लगने वाला था उससे पहले ओमॉस ने रिवर्सल कर दिया है और रिव एक और शांदार विक्ट्री होने वाली है मुझे तो लग रहा है क्या डेक्टर बाहर होने वाले हैं अगर रिवर्सल नहीं किया तो बाहर हो चुके हैं ओमोस अकेले जूसते हुए अब ओमोस बाहर हो जाएंगे और टंसर ने फिर से एक बार Dexter के बाहर होते कि साथ मैच को खतं किया है तो Dexter की टीम का तोड अभी तक तो कोई टीम नहीं निकाल पाई है फिराल के लिए देखना ये है कि क्या आगे भी कोई टीम क्या तोड निकाल पाएगी Dexter की टीम को हराने के लिए जब तक ओटन और सहत है ना तब तक मुझे नहीं लगता कोई हरा पाएगा खैस यह मैच इतर खतम होता है अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना सब्सक्राइब करना जाद से जाए लोग को शेयर भी करना तब तक के लिए मैं मिलूँगा आप लोगों से अगले वीडियो में थैंक्स पॉर वाचि एці पॉर है वान दौड़ शैंगा श के लिए हां वीडियो तो लोगी ज softly Philippines लिए डिए लोगिएयो खान का मिलूगी लोगता है ये जाए वाळोगता है तक के लीडियों से दोगवे आए झाल झाल